असलाम अलाइकूम मैं हूल लुक्मान खान और मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपको कुछ टुटोरियल्स मिलेंगे जिन लेने आपको मुकमल वेबसाइट डिसाइनिंग उसके इलावा अडोब फोटोशॉप, ट्रीम वीवर और कुछ डिफरेंट सॉस्ट्वेर इसकाऊ से इसली पहले से पहले आपना Adobe Photoshop CS5 स्टार्ट करेंगे या जो 되지 आपके पास Adobe Photoshop आप अपना वरजिन स्टार्ट करेंगे मेरे पास Adobe Photoshop CS5 आप स्टार्ट किया हूँ मैं अपना ये Adobe Photoshop कर चुका है और सबस्पर है आप फाइल पर क्लिक करेंगे न्यू पेज के लिए या कंट्रोल एंड प्रेस करेंगे तो न्यू पेज स्टार्ट करने के लिए हम न्यू पेज क्लिक करेंगे अब इसकी हमने टॉप हैडर बनाना है तो हमें विट 700 ही चाहिए हाइच 120 ठीक है अब यह देखें यह हमारे पास बैक्ग्राउंड कलर मौजूद है जो ट्रांस्पेरंट है और इसके लावा वेर्ट और हाय तो एक बैनर की होने चाहिए बिल्कुल ठीक है नहीं पहले हमने श्गेज्ट ऑवर ले करना है इस वाइट ụ ब्लाइक ये इस तरह जिस एंगल पर प्राउए इस तरह लेकिन इस तरह का fromć ये तो एक कलरो की तरफ जाये तो यह इस gradient overlay कहते हैं अगर आप एक ही color करना चाहते हैं तो आप यहां से यह वाला select करेंगे यह देखें अभी इसका एक ही color हो गया है यह यह देखें यह total white color हो गया है अब मैं इसे black करना चाहता हूँ तो मैं total black color भी कर सकता हूँ यह देखें यह total black हो गया है बट मैं जो banner बने जा रहा हूँ उसके लिए मैं gradient overlay select करूँगा अब gradient overlay काम किस तरह करता है यह सबसे पहले top color से यह जो यहाँ पर हमारे पास left hand side पर दो colors बार बनी आ रहे हैं इनमें से पहले color से दूसरे color की तरफ जाता है मैं पहला color gray select करूँगा और दूसरा color मैं black set करूँगा 001 अब यह देखें अब मैं gradient overlay जब करता हूँ तो हमारे पास कितना खुप्सूरा सा pattern बना है gray to black अब मैं इसके ओपर अपने text लिखूँगा web buildry file और मैं web को blue कर दूँगा अब यह देखें यह हमारे पास आचुका है हमने इसको center में करना है हमसे बहले control A प्रेस करेंगे और vertical align center और horizontally center अब यह देखें हमारे पास यह मुकमल center में है अब हम इसकी थुड़ी सी properties में जाके और effects दालेंगे हम इसका करेंगे outer glow, outer glow, outer glow में हम जाएंगे outer glow का हम color select करेंगे white ffff white अब इसकी हम spread zero size को थोड़ा सा कम कर देंगे यह देखें और opacity 100% से थोड़ी सी काम यह देखेंगे यह आगया हमारे पास web builderify का banner और जो किसीख है अब हम इसके उपर थोड़ा सा effect दालेंगे brushes का और यह वाला brush ठीक है इसका size थोड़ा सा लोग होना चाहिए हम एक new layer बनाएंगे ताके अगर हम से कोई brush में गलती हो जाए तो हम new layer को delete कर सकें अब मैं यहां पर अपना brush का color मैं पहले select करूंगा white FFFFFF और मैं यहां पर अपना brush करूंगा अब यह रेखें यह हमारे पास brush हो चुका है बट इस brush ने web builder, web के उपर अपना effect छोड़ा है इस जैसे हम इस layer को web builderify से नीचे ले जाएंगे और आब वो देखें web builderify उपर apply हो रहा दुबारा but हम थोड़ा सा web builderify में और editing कर देते हैं हम इसको side पर ले जाते हैं यह यह हमारे पास आगया है अब इसकी थोड़ी सी और editing कर देते हैं जैसे आपने कोई sub heading add करनी हो तो मैं text लिखेंगा मैं लिजर लिखेंगा tutorials not tutorials नहीं it's my company it's my company और font का size हम थोड़ा सा छोटा करेंगे 24 और 30 और इसको इजर नीचे लियाएंगे जोड़ा नकर आप इसकी भी थोड़ी ने करेंगे इसके हम एडिटिन करेंगे कि ने के एक बटन टाइप सा दिखेंगे यह कि excitement बुरावर सा यह यह जरोब बटन टाइप सा दिखेंगा हम इसकी बन आप बॉस मन जाएंगे size को थोड़ा सा ज़्यदा करेंगे softness करेंगे थोड़ी सी softness भी आप जिते चाहें कर सकते हैं now it's okay यह देखें जी यह हमारा banner ready है अब हमने इसको export करना है यानि के इसको save करना है हम save as पर click करेंगे और इसको हम save करेंगे my computer against me games work और new folder adobe tutor इदर जाकर हम इसको png में save करेंगे और इसका नाम हम लख देंगे first और save ओके अब हम जाते है my computer में games work और इसमें adopt you यह देखिए हमारे पास banner हमारा ready है जो के बहुत खुब्सूरत लग रहा है और एक website मेरे बहुत अच्छा लगेगा so guys हमने अपने पहरे lecture में सीखा किस तरह से हम अपना adobe photoshop का एक में एक banner बना सकते हैं अपने website पर लगाने के लिए या अपने पोस्टर बनाने के लिए मेक्सीन में एड़ देने के लिए कोई banner बनाना हो तो आप इस तरीके से बना सकते हैं so मेरे साथ रहिएगा and never forget to click a button on top name subscribe thank you guys next tutorial is coming soon take care Allah Hafiz